असलाम लेकुम आप सब को बहुत मुबारिकों पूरे पाकिस्तान को जिन्होंने हमारा मैच देखा और जिन फैंस ने हमें सपोर्ट किया इसी तरह से सपोर्ट करते रहें जिस तरह से आज हम T20 I1 न्यूजिलेंड से जीते हैं आईए चलके कप्तान से पूछते हैं कि वो किस तरह से इस विन को देख रही है और आगे इस तरह से कैसे लेके चलेंगी लगोट जीता है तो कैसा देखती है कि ये सीरीज को कैसा देखती है आगे किस तरह से टीम को लेकर चलेंगी देखोकी सबसे बले तो मबारस अपसदुलोगों को जिन्हों ने एक्ष़ुली एक्षुली एक अच्छा मोमें पकड़ा है और डेफिनेटली इस कंडिशन में खेलना थोड़ा था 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 बेंडी है काफी लेकिन हमारे लिए हल्प है काफी आज बॉल इनके बॉलिंग की और फिल्डिंग साइड को जिस तरह से आज ग्राउंड में आपने देगा है कि फिल्ड अपने रोल पर बड़ा जबदस परफॉर्म किया रोल्स बड़े क्लियर थे रिस्पॉंसिबिलिटी लेकिन उनने मैश पनिश भी किया जैसे कि आपने लास का चका मारा है बड़ा जबदस चका मारा है और जिससे का मोमेंटम हम शुरू से आज बॉलिंग और एस फिल्डर इंशाला नजीया नजीया मारे साथ मजूद हैं और यह टीम में यंग्स्टर भी हैं और विकेट कीपर हैं बड़ी जबरदस तो इनसे पूछते हैं कि आज जिस तरह से मैच जीते हैं तो कैसा फील कर रही हो बिल्कुल अलंगरिला काफी अच्छा फील हो रहा है न्यूज जिस तरह से आपने एक स्टंप बड़ा अच्छा नियदा की बॉल पर पकड़ किया तो कोशिश करोगी कि इसी को आगे करो और अच्छा टीम के लिए कर के दो अजी बिल्कुल प्रेजर मोमेंट पर रहूंगे और आगे भी कोशिच होगी कि बस प्रेजर मोमेंट पर मेरी उस पे ना आये बहुत अच्छी थी एंट तक मेरी आया अच्छी थी और हाला कि मैं ओफ्लो कर गई थी उस कैश पे लेकर आया होने की वजह से कि मैं अच्छी राइट टाइम पे मेरी जंप हुई थी और वो कैश आ गया था एक सेकंड के लिए मुझे भी यकिन नी आ झाल झाल